आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं प्रश्न दिया हुआ है कि धातुएँ प्रतिक्रिया करती हैं, प्रतिक्रिया अर्थात अभिक्रिया जो कि करती हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखें कि धातुएँ जो है प्रतिक्रिया जो कि क्यों करती हैं, ये हमें यहाँ पर बताना है। देखिए इसके लिए चार विकल्प दिए हुए हैं। पहला दिया है मजे के लिए, दूसरा है उनका अष्टक पूरा करें, या तीसरा है उत्कृष्ट गैस विन्यास प्राप्त करें, या बी और सी दोनों, यानी कि जो दूसरा और तीसरा विकल्प है ये दोनों ही। तो देखिए यहाँ पर जो धातुएँ हैं अगर बात करें तो उनका जो कि अष्टक पूरा करने में अगर बात करें तो धातुएँ जब उनका अष्टक पूरा हो जाएगा तो वो स्टेबल हो जाएँगी, स्थायी हो जाएँगी, तो इस वजह से वो जो कि प्रतिक्रिया करती हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें कि धातुएँ, धातुएँ जो है वो जो कि क्या करती हैं, धातुएँ अष्टक जो है उनका अष्टक पूरा करने में, पूरा करने के लिए, करने के लिए वो जो है प्रतिक्रिया करती हैं। इसके अलावा उत्कृष्ट गैस विन्यास, देखिए अष्टक पूरा किसका होता है, उत्कृष्ट गैस विन्यास, क्योंकि तभी उन्हें अक्रिय गैसें कहते हैं। अक्रिय गैसें यानी कि वो जो कि स्टेबल हो चुकी है, अब उनको जो कि और जो है इलेक्ट्रॉन की ना लेने की जरूरत है ना इलेक्ट्रॉन देने की जरूरत है, यानी कि इलेक्ट्रॉन वो ना ग्रहण करेंगी ना जो है वो रिलीज करेंगी, निकालेंगी। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि वो जो कि उत्कृष्ट गैस जो कि स्टेबल होता है, सर्वाधिक स्थायी होता है, जिसे अक्रिय गैस इसीलिए कहते हैं क्योंकि वहाँ पर जो कि इलेक्ट्रॉन की ना उसे आवश्यकता है और ना जो कि वो देगी, यानी कि ये जो है यहाँ पर प्रतिक्रिया नहीं करती है। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि उत्कृष्ट गैस जो कि स्टेबल होने के लिए ये जो है क्या करेगा, अभिक्रिया करेगा। तो यहाँ पर अगर देखें उत्कृष्ट गैस, उत्कृष्ट गैस विन्यास, विन्यास जो है प्राप्त करने, प्राप्त करने हेतु, तो यहाँ से जो है इसका प्रश्न का सही उत्तर देखिए, ये देखिए दूसरा और तीसरा दोनों ही विकल्प सही हैं इसके लिए। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा चौथा विकल्प, यानी कि बी और सी दोनों। तो यहाँ से बी और सी दोनों जो कि दोनों जो है जो कि यहाँ पर इसके लिए चौथा विकल्प दिया हुआ है, तो आंसर यहाँ से होगा चौथा विकल्प। देखिए इसको हम एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। देखिए देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर हमारा जो कि हमने उदाहरण के तौर पर लिया NaCl।
देखिए यहाँ पर NaCl जो कि कैसे फॉर्म होगा, Na प्लस और Cl माइनस से। देखिए कैसे अब इसको हम पूरा एक एक करके समझते हैं। देखिए सोडियम जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका होता है 11, और क्लोरीन जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक सॉरी इसका जो परमाणु संख्या होती है वो 11 होती है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये दिया है, और इसकी जो परमाणु संख्या वो 17 होती है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये दिया है। देखिए यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है दो कॉमा आठ कॉमा एक, तो यहाँ पे इसका जो बाह्यतम जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बाह्य जो कोश है उसमें देखिए एक इलेक्ट्रॉन ये यहाँ पर उपस्थित है। इसमें देखिए इसमें कितने हैं, सात हैं। अगर इसको एक इलेक्ट्रॉन क्या हो जाए, मिल जाए, और ये क्या कर दे, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन जो कि निकाल दे, रिलीज कर दे, बाहर निकाल दे, तो ये जो कि क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, इसका अष्टक पूर्ण हो जाएगा। वहीं अगर ये एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले तो इसका जो कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है स्टेबल हो जाएगा, क्योंकि इसका अष्टक पूर्ण होगा। तो यहाँ पर अगर हम देखें ये जो कि ये जो कि आयनिक बंधन, आयनिक बंधन की बात करें तो ये जो कि एक परमाणु के द्वारा दूसरे परमाणु पर इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के कारण बनने वाला रासायनिक बंध जो है उसे आयनिक बंधन जो कि कहते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि Na जो है इसमें जो कि एक इलेक्ट्रॉन वही जो कि बाहरी कोश में हमने यहाँ पर ये देखिए दिखाया, और इसमें देखिए कितने सात हैं तो ये हमने दिखाया। तो ये जो कि अपना एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर देगा और ये जो कि Na प्लस, क्योंकि देखिए ये इसने क्या किया, इसने एक इलेक्ट्रॉन को निकाला और इसने क्या किया, इसने एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया, तो इसलिए इस पर Na प्लस धनात्मक चार्ज, उस पर ऋणात्मक चार्ज, और यहाँ से ये जो कि NaCl बन गया। तो ये जो कि यहाँ से हम देख सकते हैं इस प्रश्न का जो है उत्तर जो कि हमने देखा कि ये जो कि अपना एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, अष्टक पूर्ण करने के लिए निकालेगा, ये जो कि एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है अपना अष्टक जो है कंप्लीट करने के लिए, अक्रिय गैस जो है उत्कृष्ट गैस विन्यास प्राप्त करने के लिए। तो यहाँ से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो यहाँ से देखिए हो जाएगा चौथा विकल्प। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।